नमस्कार दोस्तों अपका स्वागत है हमारे चैनल में दोस्तों का कहना है कि मनुष्य का गौरव उसके पतन का कारण है कुछ को अपने धन पर गर्व होता है कुछ को अपने बल पर गर्व होता है केवल मनुश्य ही नहीं बलकि देवदा भी अभिमान से अच्छूटे नहीं रहे है आज हम आपको एक ऐसी कानी बताने जा रहे है एक बार गरूर भगवान श्री हरी के वाहन को लगने लगा की कि उनके बिना भगवान विश्णू का कोई काम नहीं हो सकता भगवान श्री कुष्णे ने इस समस्य का समाधान के लिए हनुमान जी को बुला आया लेकिन वह द्वार का नहीं आये उन्होंने पेड़ों से फल खाने शुरू किये और उन्हें उखाड फेका और उसके बाद भगवान श्री ने उन्हें रोकने के लिए अपने सेना के साथ गरूड को बेजा गरूड अपनी शक्ती की अभीमान में जानता था लेकिन उसने उस श्रन कहा कि मैं इस बंदर को बहुत आसानी से पकड़ लूँगा कुछ ही समय में गरूड देव हनुमान जी के सामने पोचा अपने वानर से हनुमान जी से क्या पोचा आप ऐसा क्यो कर रहे हैं श्री कृष्ण जी ने आपको बुलाया है इसके बाद हनुमान जी ने कहा कि बंदरों का सोभाव है कि वे आदा फल खाते हैं और उसे फेक देते हैं इसलिए मुझे अपना काम करने दो तब हनुमान जी और गरूड देव के बीच बहेंगर यूप हुआ लेकिन बजरंग बनी जानते थे कि गरूड भगवान विश्णू का वहान था और इस कारण वह अपनी पूरी शक्ती के साथ नहीं जा रहे थे लेकिन उसने गरूड देव को अपनी बाहों में पकड़ रखा था इसके बाद उन्होंने कई बार गरूड देव को समुद्रों में डुबाया और अंत मैं हनुमान जी ने उन्हें समुद्रों में फेक दिया इसके बाद गरुड़ देव को अपनी गलती का एहसास हुआ और उन्हें ने भरवान कुरुष्ण से अपने व्यावार के लिए माफी मांगी तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसे लेगी और मैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताए इस वीडियो को लाइक करें शेर करें और ऐसे ही वीडियो से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राब करें और बैल एकन दबाए मिलते हैं अगली वीडियो में